राजधानी दिल्ली के रोहनी जिले में प्रेमनगर थाना शेत्र के इंदिरा इंकलेव फेस टू में निर्मान के दौरान मकान की छत बदलने के दौरान एक हाथसा हो गया, जिसमें छत के पत्थर और दीवार गिर गई जिसके कारण पांच लोग हाथसे का शिकार हो गए, जिनने घायल अवस्था में दिल्ली के संजय गांधी हस्पताल में दाखिल कर आया गया, दमकल विभाग की चार गाणिया, कैट्स, एम्बुलेंस और सिविल डिफेंस समेथ, लोकल पुलिस खटना स्थल पर मौजूद हैं, लापरवाही और नियमों को दर किनार कर निर्मान करने के दौरान होने वाला ये कोई पहला हाथसा नहीं है, जिसका खामियाजा काम कर रहे मजदूरों को उठाना पड़ रहा है, हर रोज ठेकेदार और मकान मालिक लापरवाही से निर्मान कारे करवाते हैं, जिसका नतीजा इसी रूप में सामने आता है, पुरानी देवाल पर निर्मान कैसे करना है, और जिस प्रकार का निर्मान इनों ने किया, उसका प्रिदाम ये है कि आज 4-5 लोग घायल हो गए हैं, और पुरी तरह से घायल है, पहले तो मैं इस तरह से प्रकार करता हूँ, कि घायलों को समचित इलाज के माध्यम से उनकी जान की रक्षा हो, और जल्द से जल्द ठीक हो जाएं, लेकिन एक चिंता का विससे ये और है, और अगर इस मकान का निरमान प्राड़म होआ, और इस मकान की छट तक पहुँच गई निरमान होते होते, तो किसकी जबाब देही बनती है। क्यों नहीं इसको रोका गया कि पुराने देवाल पर मकान का निरमान क्यों करा जाए। और बड़े दुख के साथ कहना पर रहा है कि घटना के घटे हुए दो घंटे से उपर हो गए हैं और इस छत्र के निगम पारसद ही उसके प्रतिधी की यहां पर आने की आवसक्ता महसूस नहीं ओड़ी है यहां की आम जनता के प्रति उनकी कितनी समय दन सिलता है और कितनी ज